आई लव बिहार लिखा हुआ यहां पर और इस मरई में देखिए आप लोग को मिलने वाला है पत्थल की मुर्थ अब लोग जैसे कि गाउं में मेला लगता है और यहां पर आप लोग को दिखाने वाला हम गाउं वाला मेला देखिए यहां पर जैसे डीने मेला लगता है उस तरीके से ग्राउंड बना है और ग्राउंड में चारों तरफ गांवाली मेला दिखेंगा दिखिए चारों सराइसदे के अपलोगों को दिखा देते हैं और चलिये बारिका शेलनılar वी दिखाते हैं और दोस्त और लेडिस के लिए कान होगा रहा के लिए लगा हुआ और यहां पे आप लोग को दिखा दे कि जो भी खाना हो आइस क्रीम होगा खाना हो तो यहां पे आप खा सकते हैं देखिए अधाबद विर्यानी भी लगी हुई है भाई क्या वाथ है इस ग्राउंड में सोनपूर मिल देखिए आई लव भी हार लिखा हुआ यहां पर और यह सेल्फी पॉइंट बनाया गया और दोस्तों इसके बाद आप लोगों को दिखा देकि यहां खाड भी है इस ग्राउंड में भाई और इसको देख रहे हैं मुसर और ओकर ओकल और मुसर है यहां पर और यहां देख इस ग्राउंड में और चीज भी आप लोगों को दिखा देता है देखे यहां पर बहुंत बाइब दियान से यह मेला लगा हुआ है अधम इस मेले में घुमेंगे नहों तो ऐसा लगेगा कि हम गाउं के मेले में घुम रहा है देखे ग्रामेड और यह बच्चों के लिए बै कपड़े के लिए आपर लगा है कितना का बुजा तीन सो में आप कोई भी ले सकते हैं और खाने-पिने वाला समान यहां पर आप लोग को मिल लागा देखे और गाउं में जो लीटी चोखा मिलता है ओ भी यहां पर मिल रहा है और यहां पर देखे लने वाले को चूडी और आप लोARRYम यहाँ पर लकिडी का कुछ समान है जिसके चाविरिंग लगा यहाँ भर्णा है यहां पर लगा सकते हैं आपड़ा वगा इस लिए सब लाइटिंग वैजियानिंग बना सकते सोपीश इतने भी बना है डास का BT कितना डिजान से बना हुआ यहां पर मंदिर भी बांस का इब और फाल सब्जी यहां इसमें रख सकते हैं यह भी बांस का यह देखें कितना अच्छे से डिजानिंग किया गया है क्या सकते हैं और डिक Clay और के लिए मतलब चीज बांस का इаст का यह सकते हैं और शाइड लाव ग्राया लेसके हैं और चाबरिंड हें किस क्रिके से मतलब गाउंगे मेलाता कट एक यहां से यहां से मंगल तरीकů यहां सब्सक्तिक्राइब और तो दिखान चुका है और काफी भीडा में यह जोंड भूल और चाबरिंगरंभे हाँ हाँ देख सकते हैं ति आप दिखिए चारत रृप आप घाओं के जैसे में इसे बनाया पड़ता ह्यूंशूरू और यहाँ पर देखिया थी मैं यहाँ यहाँ पर देखिया चूड़ी गैरा यहां पर देखे कम्मल ले सकते हैं एक दम गाउं के जैसे दिखेगा आपको देखिए और यहां देखे चाबरिंग अगारा जो भी शिलेंडर बना हुआ है क्या चीज सब लकडी का बना हुआ है देख रहें आप लोगं सब सब्सक्राइब के लिए शिचा के लिए फ्रेम यहां पर और यहां पर देख सकते हैं आप कार्पेट ले सकते हैं और पेर साथ करने वाला जो भी करपेट है चोटे चोटे हो सारे चीज़ ले सकते हैं और यहां पर देखे फिर से बांस वाला डिकोर आ चुका है अगर इसमें लाइट भी लगा दिया जाए तो और अच्छा डिकोर हो जाएगा और यहां पर देखें पीतल का बर्तन दे सकते हैं पत्थर के सारे मूर्तिया है यहां पर दे सकते हैं सोन की मेला इसी गराउंड में आप लोग को एलक्टिक मसीन भी में जाएगा अलेक्टिक मसीन माना जाए तो देखिए सीलिंग फेन भरने वाला मसीन है बाकि आठा पृस्ने वाला मसीन है बाकि सारे कई मसीने हैं जो इस ग्राउंड में जाएगा अब देखिए अब आपको गाहाँ वाला मेला बीच में दिखा देता हूं दोस्तों अभी तक तो चारो साइट में दिखाया हूं और देखिए असल में आप लोग को मेला लगा देखिए कर्पट और दूसरे में देखिए इहां पर साल और जाक्ट अगए मतलब कपड़े की दुकान था क्योंकि इस मेला को हमें गाउं के जैसे दिखना है दूसरा फिर से यहां मरई में आप लोगो चाबरिंग मिल जाएगा जो भी डियान के चाबरिंग चाहिए जो आपने नाम लिखवाना चाहते हैं और नाम भी लिखवा सकते हैं इस मरई में देखिए और यहां पर इस मरई में देखिए आप लोगो मिलने वाला है पत्थल की म और जैसे आपको पथर का कटवा के बनवाना है वैसे बनवाने वाले भी हैं जैसे डिजान चाहिए वैसे बनवा भी सकते हैं देखिए इतना अच्छे मुल्टिया है हैं और नई चीज को और दिखा दें दोस्तों यह है डोली जो पहले साधिविया होता था तो यह डोली में जो दुलिहन जाती थी वह डोली बना हुआ है यहां यह डोली है दोनों तरप डोली बना हुआ एक एक साइड में इधर और एक साइड में उधर, दोनों साइड में डोली बना हुआ है, देख़ए आप लोग, तो काफी मजदार वाला यहां, ग्राउंड का मेला है, जो गाउं के मेला लगा हुआ है, यह सौनपूर के अंदर रही है, तो दोस्तों, इस गाउं का मेले को दिख हैं, तो यहां वीडियो आप लोगा कैसे लगा, कमेंड में जरू बताएगा, आभी तरह हमारे चनल पर नए हैं, तो फुरी चनल को सब्सक्राइब करेंगा, तो चले दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धर्म्यावार में जब तक के लिए, बाई बाई,